हाई फ्रेंड्स यूपीपीशील 2.0 चैनल में आप सभी लोगों का हर्दिक स्वागत है मैं जितिंदर सर आज आपके सिंगल फेज इंडक्षन मोटर की अगली कड़ी यूनिवर्सल मोटर लेकर आया हूं और इस सेक्षन में आपको इस मोटर से रिलेटेड फुल थ्यूरी और एंसी की कुश्चन मिलेंगे तो दोस्त यदि आप हमारे चैनल पर लाए नए हैं तो चैनल को लैक सेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें चलिए आगे चलते हैं वे मोटर जो प्रत्यवर्ति और दिश्ट धारा दोनों सप्लाई पर समान गत से कारे कर सकें यूनिव यूनिवर्सल मोटर कहलाती है सिध्धांत यूनिवर्सल मोटर डीसी स्रेडी मोटर के सिध्धांत पर कारे करती हैं और यह यूनिवर्सल जो मोटर होते हैं इनको एसी एसी स्रेडी मोटर भी कभी-कभी कहा जाता है ठीक ना एसी स्रेडी मोटर भी कभी-कभी इनको कह दिय जाता है यह मोटर जो है वो फेराडे के इलेक्टो मेगनेटिक इंडक्शन विद्दु चुमकिये प्रेरड के सिद्दांत पर कारे करती हैं प्रारमबिक बलगोड जो है इनका उच होता है जिसका रड़ीय मसीने भार पर भी प्रारम हो जाती है यूनिबरसल मोटर की जो दच्चता होती है ये 30 से 35 प्रित्सत होती है जब की यूनिबरसल मोटरों की जो स्पीड होती है ये 5000 से 6000 RPM टिकना 60,000 rpm revolution per minute तक हो सकती है गोडन की दिशा D.O.R. Direction of Rotation गोडन की दिशा का परिवर्तन बुरुस लीड को पलट कर संभव है तो बुरुस लीड जो होती है ये मान करके चलिए कि बुरुस हैं ठीक न? ये बुरुस हैं और इसमे यहां कम्यूटेटर लगा है तो ये दोनों लीड हैं इस वाली लीड को इस तरफ और इस वाली लीड को यदि इस तरफ दोनों को आपस में चेंज़ कर दिया जाए तो ये इस रोटर की गोडन की दिशा बदल जाती है सप्लाई टर्मिनल को बदल कर की होती है इस मोटर में समकारी कुंडलन का उपयोग नहीं किया जाता है जब मोटरें कम HP की होती है उस सवस्था में समकारी कुंडलन का उपयोग बड़ी सारवत्रिक मोटरों में किया जाता है जो बड़ी जो यूनिवर्सल मोटर होती है उनको हम electric trend में उपियोग में लेते हैं universal motor की भाग frame या योग पठलित करकी बनाई जाते हैं field या crouch field crouch होती है ये भी पठलित करके बनाई जाती है महर धारा हानियों को कम करने के लिए crouch को पठलित बनाई जाता है पठलित करने का मतलब है इस पर जो है ये warness स्टेटर कोर सिलकान स्टील की बनी होती है और इसमें कैसे अर्ध मंद याद रखना दोस्तों अर्ध बंद खांचे अर्ध बंद खांचों का उपयोग किया जाता है जो स्टेटर में पोल सू वा कांटर संक पोल सू वा पोल कांटर संक के द्वारा कसे जाते हैं जो यह पोल है और इस पर जो इस प्रकार से निकला हुआ होता है यह भाग यह क्या होता है यह पोल सू होता इसको हम pole सू कहेंगे और यह इतना भाग जो है यहां से यहां तक का यह pole है और इतना जो भाग है इदर वाला यह pole सू होता है और इसमें यहां पर counter sun के screw इस्थाफित किये जाते हैं रोटर जो होता है यूनिवर्सल मोंटर का रोटर वेश्थित यह फेज वेश्थित प्रारूपी होता है इसको हम bound type कह सकते हैं रोटर की सनचना एक DC armature के समान होती है याद रखेंगे रोटर वा armature क्रोड पटलित से यह पटलित क्रोड से निर्मित किये जाते हैं जैसे यहा पर एक armature दिखाए गया यह हिस्सा जो है यह अपका क्या है यह कम्यूटेटर है ठीके दोस्त याद रखेंगे चलिए आगे है उपयोगी ब्रुस इसमें कारवन कापर और ग्रेफाइट के ब्रुस उपयोग मिलेते हैं यहाँ पर ब्रुस दरसाए गए हैं और ब्रुस का आकार कैसा होता है दोस्त आयताकार होता है याद रखेंगे ठीके ना ब्रुस का आकार आयताकार होता है यहाँ पर ब्रुस होल्डर दरसाए गए हैं इन ब्रुसों को हम किसमें इस ब्रुस होल्डर में इस्थापिक करते हैं जहाँ पर ब्रुस होल्डर होता है और ब्रुस अत्रतर साया गया है ठेक होता है फिल्टेक सेग्मेंट के बीच थे अभण विद्युतरोधी होता है जिसकी मोटाई 0.5 mm सामानेता होती है साप्ट हुआ दिक पजवर्तक के मद्य बैके लाइट विद्धोत्रोती इस्ताबित किया जाता है यहां देखेंगे इसके बीच में यहां साप्ट इस्ताबित करेंगे और इसी में बैके लाइट का विद्धोत्रोतन किया जाता है ठीक ना साप्ट और कम्य अटा हुआ भाग देख रहे हैं इसको हम क्या कहते हैं इसको राइजर के नाम से जाना जाता है ठीक ना यह होता है राइजर चलिए दोस्तो ओगे चलते हैं देख परिवर्था कि यह कम्यूटीटर रोटर की पतलित क्रोड की आगे होता है जिस पर आर्मेचर कुणलेंड की लीड्स जुड़ी होती है लीड्स दिख परिवर्तक की राइजर से जुड़ी होती है यह जो उठा हुआ भाग है यहां जो एक्स दर्साया गया है यही है दोस्तों आपका राइजर ठीक ना राइजर चलिए आगे जो स्टार्ट होती है यह सभी मॉन्टर और जिजनेटर मे इसमें उपयोग में लाए जाते हैं यह बॉल बेरेंग है यह रोलर बेरेंग है बहुत बड़ी मसीनों उपयोग में लाए जाते हैं यहाँ पर बुस दिखाया गया है वाइनिंग, इस ट्टेटर में जो है, वो स्रेडी वाइनिंग इस्थापित की जाती है, जब कि रोटर में बाॉंड प्रारूपी या बेश्टित प्रारूपी कुडलन का उपियोग किया जाता है, यहाँ पर आपका युनिवर्सल मोटर का चितर दर्साया गया है, इसको बह पांसो के आसपास होता है, युनिवर्सल मोटरों का सिध्धान्त, इसमें क्या है, ऐसी मोटरें एक दिसियेबल गूल विक्षित करती है, चाहे उन्हें पिर्तियावर्ती मतलब AC, चाहे दिश्ट धारा, एसी यह थवाद DC पर प्रियोग किया जाए, शार्वत्रिक मोटरे दिश्ट धारा मोटर के सिध्धान्त परकार करती है, याद रखना जो युनिवर्सल मोटर होती है, यह DC मोटर के सिध्धान्त परकार करती है, जब मोटर तथा छेत्र कुंडलन को स्रेडी क्रम में जोड़कर धारा प्रियोगत की जाती है, तब छेत्र धारा उत्पन चु उत्पन बल रेखाओं से प्रतिक्रिया करती हैं तथा आर्मेचर घूमने लगता है यहां है क्या कि जो इस्टेटर है ठीक ना इस्टेटर के द्वारा जो चुमकिये बल रेखाएं उत्पन हो रही हैं यह बल रेखाएं और जो रोटर के द्वारा उत्पन बल रेखाएं हैं यह आपस में प्रित्किरिया करती है जिसके कारण जो है रोटर क्या होता है यह रोटेटिंग होने लगता है आगे क्या लिखा है यह प्रित्यावर्ति धारा यह दिश्ट धारा दोनों के लिए सत्य है चलिए आगे चलते हैं जो गति नियंत्रड है इस मोटर के हम गति को कैस कर सकते हैं प्रित्रोध विदी द्वारा यंद्रिय यंत्र विद के दवारा इनका उपोड़ायं करते हैं इसमें नाइक्रॉमdid तार का उपवयोग होता है यह पड़ीधि नमいうकर विद्थ मेचेश्छ, में जो युक्ति या डिवाइस होती है गरेलू फूड ड्रिंक्स या फूड मिक्सर में इसका उप्योग किया जाता है और यह कूट के रूप में यह प्रिश्ण यह पीविसेल की परिच्छा में उच्छा जा चुका है युनिवर्सल मोटर के यूज गरेलू सिलाई में खिलोनों में निरबात या वेक्यूम किलीनर में हेर ड्रायर में सेविंग मसीन में जूसर में फूड डिंक्स मिक्सर में पॉर्टेवल ड्रिल इनमें सभी में युनिवर्सल मोटर का उप्योग किया जाता है दोस्तो यूनिवर्सल मोटर के objective प्रिष्ण है पहला कुश्चन है यहाँ पर जो यूनिवर्सल मोटर है ठीक है यूनिवर्सल मोटर का रोटर किस प्रकार का बना होता है अभी आप उपर पढ़ चुके है तो आंसर आपको निश्चित मिल गया होगा बाउंड प्रारूपी पिंजरार प्रारूपी क्रोम स्टील का बेलना का रोटर या फिर सिल्कान स्टील का बना इसका राइट आंसर है option number one नेक्ट कुशन है युनिवर्सल मोटर के बुरुस का क्या कारे है तो जो बुरुस का कारे पूछा गया है कुंडलन को धारा देना कुंडलन से धारा को घटाना कुंडलन को धारा लेना कुंडलन से होगा दोस्तों कुंड़न से धारा लेना गरशड प्रदान करना है। इसको हटा दीजिये पुरुस जो घरशड प्र० करता तो है परंतु बहुत नाव मातल का करता है परंतु इसकाRight स्टील राइट अंसर है आपका ओप्शन नमबर 4 नेश्ट कुश्चन है युनिवर्सल मोटर का इस्टेटर पोल वा पोल सू किस की साहता से जुड़े रहते हैं रिवेट, वेल्डिंग, काउंटर संकी स्क्रू सरेस इसका राइट अंसर है आप्शन नमबर 3 काउंटर संकी स्क्रू के द्वारा इस्टेटर पोल वा पोल सू को आपस में इस्थापित किया जाता है नेस्ट कुशन है युनिवर्सल मोटर में उप्योगी बुरुस का आकार कैसा होता है वर्गकार, वर्गकार, आयताकार या फिर परवलियाकार इसका राइट अंसर हो जाएगा आयताकार नेस्ट कुशन है युनिवर्सल मोटर की दच्चता लगबग कितनी होती है पचपन से 65 प्रिसत, 45 से 55 प्रिसत, 25 से 35 प्रिसत या फिर 5 से 35 प्रिसत तो दोस्तो पेपर में लगबग 30 प्रिसेंट मारा गया था तो इसके अधार पर आपका ओप्सन नमबर 3 राइट हो जाएगा नेच्ट कुशन है ब्रिस होल्डर को कालिस्तान पर इस्थापित किया जाता है रोटर साप्ट पर गलत रोटर साप्ट पर नहीं इस्थापित किया जाता है देख परिबटक पर ये भी गलत इसको रोटर साप्ट पर इस्थापित किया जाता है एंड प्लेट पर आर्मेच बुरुस को इस्थापित करते हैं नेक्ट कोश्चन है यूनिवर्सल मोटर के गुल्डन की दिशा को निम्ड मैं से किस प्रकार बदला जा सकता है बुरुस लीड बदल कर गुल्डन की दिशा को बदलना संभव नहीं है मुख्य सप्लाई के टर्मिनल परस पर बदल कर इन में से कोई नहीं इसका राइट आंसर हो जाएगा उपर अभी मैंने बताया था बुर्स लीट को परस पर बदला जाए तो मोटर के गुर्डन की दिशा या डी यो आर चेंज हो जाते हैं दोस्तों कैसा लगा हमारा वीडियो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक सेयर सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू थैंक्यू पर में वाचिंग और नेस्ट टॉपिक जो है आपके लिए रहेगा नेस्ट टॉपिक आप लोगों को मिलेगा हिस्टे रिसिस मोटर का किसका हिस्टे रिसिस हिस्टे रिसिस मोटर नेस्ट टॉपिक है हिस्टे रिसिस मोटर का ठीके दोस्तों वीडियो को सेयर सब्सक्राइब करें थैंक्यू थैंक्यू पर में वाचिंग जैहिन